एवरीवन, गुड मॉर्निंग। हमने देख रखा है कि IBC क्या होता है, मतलब इंसॉल्वेंसी एंड बैंक्रप्सी कोड क्या होता है। हमने यहाँ देखना है Working Of IBC। हमने IBC में क्या देखा था कि इंसॉल्वेंसी एंड बैंक्रप्सी कोड होता क्या है, इसके कंपोनेंट्स क्या क्या, इसमें लोग कौन कौन से होते हैं, क्या क्या पोजीशंस होती हैं, ये सारी चीज़ें देखी थी, ठीक है। हम यहाँ पे वर्किंग देखते हैं कि आखिर कैसे इंसॉल्वेंसी को सॉल्व कैसे किया जाता है, ठीक है। तो पहली बात तो ये कि ये कोड जो है कोई अप्लाई कौन कर सकता है, corporations कर सकते हैं, पार्टनरशिप में अगर कोई बिजनेस चल रहा है तो कर सकते हैं, या फिर कोई इंडिविजुअल भी कर सकता है। इंसॉल्वेंसी अगर वो उसने लोन लिया है और वो पे नहीं कर पा रहा है वापस, तो कौन-कौन हो सकते हैं, corporations हो सकते हैं बड़े-बड़े, पार्टनरशिप में जो बिजनेसेस हैं वो हो सकते हैं, इंडिविजुअल भी हो सकता है, ठीक है। एक बार जब एप्लीकेशन एक्सेप्ट हो जाता है तो प्रोसीजर जो है इंसॉल्वेंसी का वो स्टार्ट होता है। कौन स्टार्ट करता है, इंसॉल्वेंसी प्रोफेशनल्स स्टार्ट करते हैं और यही प्रोसेस को एडमिनिस्टर भी करते हैं। तो ये बात समझ आइए कौन कौन ये फाइल कर सकता है, ये कोड मतलब इंसॉल्वेंसी के लिए कौन कौन फाइल कर सकता है, अप्लाई कर सकता है, ठीक है। और ये भी पता लगे कौन एडमिनिस्टर करता है। नेक्स्ट देखते हैं, जो मिनिमम अमाउंट होता है डिफ़ॉल्ट का, अगर वो वन करोड़ रुपीज़ है तो IBC का प्रोसीजर जो है वो स्टार्ट होगा या फिर नहीं तो नहीं होगा। और ये कौन इंश्योर करता है कि हाँ इस प्रोसीजर को स्टार्ट करना है, रिजेक्ट करना है, कुछ भी, तो एन सी एल टी होती है। एन सी एल टी मतलब नेशनल कंपनी लॉ ट्रिब्यूनल, ठीक है। तो ये डिसाइड करते हैं, फोर्टीन डेज़ का टाइम लेते हैं और ये डिसाइड करते हैं कि मतलब फोर्टीन डेज़ के अंदर ही इंश्योर कर देंगे कि रिजेक्ट करना है या प्रोसीजर को स्टार्ट करना है, ठीक है। एन सी एल टी के अंदर ही एजुकेटिंग अथॉरिटी होती है, तो उनका काम होता है कि इसको रिजेक्ट करना है, इस जो भी कोड है इसको आगे प्रोसीड करना है या नहीं। जब ये एक्सेप्ट हो जाता है तो क्रिप जो है स्टार्ट होती है। क्रिप मतलब कॉर्पोरेट इंसॉल्वेंसी resolution प्रोसेस। समझ आया क्रिप का मतलब कॉर्पोरेट इंसॉल्वेंसी resolution प्रोसेस। तो ये प्रोसेस जो है इनिशिएट होती है, ठीक है। After application is admitted, admit हो जाता है तो एजुकेटिंग अथॉरिटी जो एन सी एल टी के अंदर होती है वो अपॉइंट करती हैं इंटरीम resolution प्रोफेशनल्स को, ठीक है। Registered with an insolvency professionals agency, वो एजेंसी में वो रजिस्टर्ड होते हैं, ठीक है, पहले से वो रजिस्टर्ड होते हैं, उनको अपॉइंट करती है एजुकेटिंग अथॉरिटी, ए ए मतलब adjudicating authority. Once appointed by the tribunal, tribunal अगर उनको अपॉइंट कर देती है, ठीक है, एजुकेटिंग अथॉरिटी अगर उनको अपॉइंट कर देती है तो जो इंसॉल्वेंसी प्रोफेशनल्स होते हैं, resolution प्रोफेशनल्स, वो अब कंट्रोल ले लेते हैं डिफॉल्टर्स एसेट्स का और ऑपरेशन का, किस तरीके से ऑपरेट करना है इस प्रोसेस को, और डिफॉल्टर्स एसेट्स जो भी है, ठीक है। इंफॉर्मेशन कलेक्ट करते हैं कंपनी के बारे में, कंपनी के बारे में इंफॉर्मेशन कलेक्ट कौन करता है, बेसिकली आई यूज़ करते हैं, आई यूज़ इंसॉल्वेंसी सॉरी हाँ इंसॉल्वेंसी प्रोफेशनल्स, सॉरी क्या बोल रही हूँ मैं, इंसॉल्वेंसी यूटिलिटीज़। हमने ये देखा, आपको पहले मैंने ऑब्जेक्टिव बताया था इंसॉल्वेंसी एंड बैंक्रप्सी कोड का। इनको जो एसेट्स होते हैं, जो नॉन परफॉर्मिंग एसेट्स बन चुके होते हैं, वो वापस आने की कोई उम्मीद नहीं रहती है, तो उसको सॉल्व करना इनका बेसिक एम होता है, ठीक है। वो एंटरप्रेन्योरशिप को बढ़ाना भी इनका एम होता है। तो इन सारी चीज़ों को दिमाग में रखना, तो ये बातें ज़्यादा सही से समझ में आएंगी। आई यूज़ क्या करते हैं, इंफॉर्मेशन कलेक्ट करते हैं कि स्टेट क्या है कंपनी की, किस स्टेट में अभी चल रही है। स्टेट मतलब वो राज्य वाला स्टेट नहीं, मतलब कि कंपनी का क्या स्टेट है, ठीक है।
और ये आईयू से इन आईपीस को, इंसॉल्वेंसी प्रोफेशनल्स को पता लग जाता है कि हाँ क्या कंपनी का स्टेट है और क्या नहीं, क्या कर सकते हैं ये लोग और क्या नहीं। और फिर फाइनली वो कंस्टिट्यूट करते हैं कमिटी ऑफ creditors, ठीक है। ये इनको कौन अपॉइंट अपॉइंट नहीं कर सकता है, कंस्टिट्यूट कौन करता है, आईपीस करते हैं, ठीक है। और कमिटी ऑफ creditors की ज़रूरत क्यों होती है, constituted to be oversee the insolvency resolution process. वो ओवरसी करते हैं, देखते हैं कि इसमें सही चल रहा है नहीं चल रहा है, क्या सही है क्या गलत है, तो ओवरसी करते हैं इस प्रोसीजर को, ठीक है। The actual working जो है वो done by resolution professionals under the supervision of committee of creditors, A A और एन, एन सी एल टी, और एक और होते हैं आई बी बी आई, ठीक है, insolvency and bankruptcy board of India. तो इनका भी, इनके अंडर में भी होते हैं, लेकिन इनका काम बेसिकली होता है इम्प्लीमेंट करना, लॉ को अमेंड करना, ये सब होता है। तो इनके अंडर में भी एक तरीके से इंसॉल्वेंसी प्रोफेशनल्स आते ही हैं, लेकिन मेन जो है वो ये है committee of creditors and adjudicating authority, ठीक है। कमिटी ऑफ creditors क्या होते हैं, मतलब थोड़ा इनके हमने देखा कि ये उसको जज, जज तो नहीं कह सकते, ओवरसी करते हैं। नेक्स्ट ये और क्या होते हैं, मतलब ये होते कौन हैं, क्या होते हैं, तो ये कमिटी जो होती है उसमें फाइनेंशियल creditors होते हैं जो कि मनी को लेंड किए रहते हैं debtors को, मतलब जो लोन दिए रहते हैं वो होते हैं, इसमें फाइनेंशियल creditors होते हैं। इनको फॉर्म आईपीस करते हैं, मतलब इंसॉल्वेंसी प्रोफेशनल्स करते हैं। Creditors committee decide the future of the debt owed to them, कि मतलब इस, इसका जो फ्यूचर है वो क्या, जो डेप्ट है कर्ज है, इसका फ्यूचर क्या है, ये आएगा नहीं आएगा, कितना आएगा एंड ऑल, ठीक है। They may choose to revive the debt. Revive debt मतलब कि मतलब इसको वापस से सब कुछ सही कैसे करना, मतलब हमने जो क्रेडिट दिया था वो पूरा मिल जाए, वो कैसे करना, तो उसका चूज़ करते हैं कि कौन सा प्रोसेस होगा, क्या होगा, ठीक है। रीपेमेंट कैसे आएगा, रीपेमेंट स्केड्यूल क्या होगा, सेल करना है एसेट को, नहीं करना है, ड्यूज जो है, ये सब कुछ ये बताते हैं, ठीक है। और डिसीजन अगर सब कुछ मतलब सब कुछ सेट हो जाता है 180 डेज़ के अंदर, जो debtors होते हैं उन्होंने सब कुछ अपना क्लियर कर लिया, सारा जो भी डेप्ट था वो सब कुछ खत्म कर लिया, तब तो ठीक है। या फिर डिसाइड कर लिया कि क्या करना है क्या नहीं, डेप्ट कैसे चुकाना है, कोलेट्रल के थ्रू या कैसे, कोलेट्रल में तक हो जाता है तब तो ठीक है। अगर 180 डेज़ में सारा प्रोसेस नहीं होता तो लिक्विडेशन हो जाता है। लिक्विडेशन मतलब बेसिकली क्या, एक तो लिक्विडेशन का प्रोसेस जो है वो I P insolvency professional solve करते हैं, ठीक है। और इन ये लिक्विडेशन में होता क्या, जो debtor है वो पैसे नहीं दे पाया है, नॉन परफॉर्मिंग एसेट बन गया, मतलब वो दे ही नहीं पा रहा है, तो पहली बात कि जो उनका कोलेट्रल वो उन्होंने रखा था वो creditors के पास चला जाएगा डायरेक्टली, वो creditors ले लेंगे पूरा, ठीक है। तो creditors यहाँ सिक्योर हो गए। इंसॉल्वेंसी resolution कॉस्ट भी आया होगा, remuneration of IPs and all, तो इसका पैसा भी उनके एसेट्स जो होते हैं उससे ले लिया जाता है। उनका घर हो सकता है, गाड़ी हो सकती है, फिर बिजनेस हो सकता है, कहीं से भी उसको वो बेच देंगे लोग और ये अपना जो भी पेमेंट है, रिम्यूनरेशन है, वो सब पे कर लेंगे, ठीक है। वर्कर्स को जो ड्यू है, एम्प्लॉयज़ को जो ड्यू है, ये सारा कुछ ये लोग क्लियर कर लेंगे। कैसा, debtors का जो एसेट है उसको सेल करके, ठीक है। तो बात समझ आई कि इसमें वर्किंग कैसे चलती है। एक बेसिक सा प्रोसीजर है। पहले वो एप्लीकेशन फाइल किया जाता है, वहाँ पे कौन कर सकता है, तो debtors कर सकते हैं, सॉरी कौन कर सकता है उसको, corporations, यहाँ हमने देखा था।
corporations के ऊपर हो सकता है या फिर ये लोग भी कर सकते हैं, पार्टनरशिप फर्म्स जो है वो कर सकते हैं, individuals कोई भी इस कोड को अप्लाई कर सकता है, किसी के ऊपर भी ये अप्लाई किया जा सकता है, किसी के ऊपर भी मतलब जो कि लोन लिया लेकिन उसको चुका नहीं पाया, ठीक है। नेक्स्ट था उस प्रोसीजर को स्टार्ट करने के लिए एनसीएलटी से एजुकेटिंग अथॉरिटी, एजुकेटिंग अथॉरिटी मतलब बेसिकली क्या, जैसे कोर्ट में जज होते हैं तो एजुकेटिंग अथॉरिटी भी ज्यूरिडिक्शन का काम करती है इसके केस में। तो इन्होंने एप्लीकेशन को एक्सेप्ट करा नहीं करा, ये इनके हाथ में होता है। वन करोड़ होना चाहिए मिनिमम, अगर जो लोन दिया है वन करोड़ का उसका आना चाहिए, उतना पैसा डूबा हुआ होना चाहिए तभी ये प्रोसेस स्टार्ट होगा। एनसीएलटी इसको परमिट करेगी कि हाँ कर दो। इंसॉल्वेंसी प्रोफेशनल प्रोफेशनल जो होते हैं इसको पूरे प्रोसेस को सॉल्व करेंगे, इन्फॉर्मेशन वो लेंगे आई से और इस प्रोसेस के अंदर जाते जाएंगे, कमिटी ऑफ creditors को फॉर्म करेंगे, वो जज, वो जज तो नहीं कह सकते, वो बताएंगे कि हाँ ये सही तरीके से चल रहा है या नहीं, मेक श्योर करेंगे, ठीक है, कि it is done properly. उसके बाद अगर कुछ नहीं हुआ, वन एटी डेज़ में अगर प्रोसेस नहीं ख़त्म हुआ तो वो कभी-कभी तो ये process one three thirty days और इससे भी ज़्यादा चला जाता है, लेकिन वन एटी तक अगर नहीं हुआ तो लिक्विडेशन में चला जाता है प्रोसेस। लिक्विडेशन में क्या होता है हमने वो देखा अभी। तो मेरे साइड से अभी इतना ही। Thankyou, have a nice.